जय माता दी। शारदीय नवरात्रि के तीसरे दिन की माँ चंद्रघंटा के व्रत की बहुत बहुत बधाइयाँ। शारदीय नवरात्रि के तीसरे दिन माँ दुर्गा के तीसरे स्वरूप माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना का विधान है। माँ दुर्गा के ये स्वरूप काफ़ी मनमोहक माना जाता है। देवी भगवती पुराण के अनुसार माता के गले में सफ़ेद फूलों की माला सुशोभित है। साथ ही माँ बाघ की सवारी करती हैं। चंद्रघंटा माँ की दस भुजाएँ हैं, जिसमें वह कमल, धनुष, बाण, खड़ग, कमंडल, तलवार, त्रिशूल और गदा आदि शस्त्र माता हाथ में लिए हुए हैं। माता के सिर पर अर्धचंद्र है, इस कारण उन्हें चंद्रघंटा कहा गया है। माँ चंद्रघंटा की पूजा करने से व्यक्ति के अंदर का भय समाप्त हो जाता है। इसके साथ ही शत्रुओं के ऊपर विजय प्राप्त होती है। इसके साथ ही कुंडली में शुक्र की स्थिति मज़बूत होती है। आज के दिन माँ दुर्गा के तीसरी स्वरूप माँ चंद्रघंटा की विधिवत पूजा करने के साथ साथ अंत में इस कथा का पाठ अवश्य करना चाहिए। इससे शुभ फलों की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं माँ चंद्रघंटा की व्रत कथा। माँ चंद्रघंटा की व्रत कथा पौराणिक कथाओं के अनुसार जब महिषासुर ने तीनों लोकों में आतंक मचाना शुरू कर दिया, वह स्वर्ग लोक में इंद्रलोक को हराकर अपना आधिपत्य जमाना चाहता था, इसलिए वह स्वर्ग लोक पर राज करने की इच्छा पूरी करने के लिए युद्ध कर रहा था। तब सभी देवताओं ने ब्राह्मण, ब्रह्मा, विष्णु और तीनों महेश तीनों ने सहायता मांगी। देवताओं की बात को सुनने के बाद तीनों को बहुत क्रोध आया। क्रोध के कारण तीनों के मुख से एक विकराल ऊर्जा उत्पन्न हुई। उसमें एक देवी का प्रादुर्भाव हुआ। देवी को भगवान शंकर ने अपना त्रिशूल, भगवान विष्णु ने अपना चक्र, इंद्र ने अपना घंटा, सूर्य ने अपना तेज तलवार और सिर प्रदान किया। इस प्रकार अन्य सभी देवताओं ने भी माता को अपने अस्त्र शस्त्र सौंप दिए। इसके बाद माँ चंद्रघंटा महिषासुर का वध करने पहुँची। महिषासुर का वध करने के लिए देवताओं ने माँ का धन्यवाद दिया। इसके बाद देवताओं को महिषासुर के आतंक से मुक्ति मिली। तभी से शारदीय नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। माँ चंद्रघंटा आप सभी की मनोकामनाएँ पूरी करें। जय माता दी।